जय हिंद दोस्तों, आज हम इस वीडियो पर सॉल्व करवाएंगे Work and Time के प्रश्नों को। दोस्तों Work and Time के प्रश्न तो आपने सभी लगभग प्रतियोगी परीक्षाओं में देखा ही होगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर होता है। इनको आज हम एक टाइप से शुरू करेंगे, मतलब जीरो से शुरू करेंगे और आपको लेवल हाई तक पहुंचा देंगे। ठीक है दोस्तों, बहुत ही आराम समझाएंगे, धीरे धीरे समझाएंगे। और जिन्होंने अगर कभी नहीं पढ़ा है, वैसे तो पढ़ा ही होगा काफ़ी लोगों ने, नहीं पढ़ा है उसके बाद भी आपको देखिएगा पूरा वीडियो, आपको समझ में हंड्रेड परसेंट आएगा। चलिए दोस्तों पहला प्रश्न देखते हैं। लिखा हुआ है एम एक काम को पाँच दिनों में कर सकता है, आर उसी काम को बीस दिनों में कर सकता है, दोनों मिलकर उसी काम को कितने दिनों में समाप्त कर देंगे। चलिए दोस्तों, आपने जैसे basic class six seven eight nine में पढ़ा होगा, एक बटा करके जैसे कोई काम है तो मान लीजिए एक दिन का काम निकालते थे ना, एक बटा करके फिर उसको एलसीएम लेके जोड़ घटा के जो भी करना होता था करते थे। लेकिन हम आपको एक दूसरे तरीके से बताएंगे, हो सकता है वो मेथड आपने पढ़ा भी होगा, एलसीएम मेथड वाला, कि दोनों का टाइम का लेके एलसीएम करके, ठीक है ना, उसी पैटर्न से लगाएंगे। शुरू करने से पहले थोड़ा आपको बेसिक जानकारी दे देते हैं। जैसे Work होता है, Work बराबर हमारा क्या होता है, Time इंटू एफिशिएंसी होता है। Time इंटू क्या होता है, एफिशिएंसी होता है। या हम कह सकते हैं Work जो होता है Time और क्षमता क्या होता है, गुणनफल होता है। अगर दोस्तों Time अगर हम मान लेते हैं कांस्टेंट है तो जैसा रेशियो हमारा Work का होगा, आप सीधे थोड़ा समझ लीजिए, जो Work का होगा वही हमारा किसका होगा, एफिशिएंसी का होगा। ये तब होगा जब हमारा Time क्या होगा, कांस्टेंट होगा, जब Time हमारा कांस्टेंट होगा। और ये जनरल चीजें आपको दिख ही रहा होगा। अगर हम बात करते हैं, अगर, Time को अगर हम एफिशिएंसी कांस्टेंट कर देते हैं तो आप यही बताएंगे कि Work जो होगा हमारा किसके हो जाएगा, Time के। डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का मतलब ये होता है अगर Work का जो रेशियो बनाएगा ना वही एफिशिएंसी बनाएगा। कब बनाएगा, जब Time हमारा कांस्टेंट होगा। उसी प्रकार जब अगर हमारा एफिशिएंसी कांस्टेंट होगा, ये तो आपको वैसे दिख रहा होगा, फिर भी बता दे रहे हैं, तो जो रेशियो Work का होगा वो Time का होगा। इन दोनों में आप एक कांस्टेंट कर रहे हैं तो इसी के सीधे हैं, यानी ये इधर है तो इसका जो होगा इसका ये। अब समस्या ये वाला इंपॉर्टेंट पॉइंट है जब हमारा Work कांस्टेंट होता है। जब Work कांस्टेंट करोगे तो इसका मतलब ये मान लो कि Work की जगह हमारा एक आ गया। अब भाई एक आ गया तो Time गुणे एफिशिएंसी बराबर एक आ गया, तो Time बराबर निकालोगे तो एक बटा एफिशिएंसी आगे कि नहीं आएगा। इसीलिए बोला जाता है कि Time का जो रेशियो होता है एफिशिएंसी का रेशियो उल्टा होता है। क्यों होता है, कब होता है, जब हमारा Time वे Work सॉरी Work जो हमारा होता है कांस्टेंट होता है। तो बस यही आपके लिए तीसरा वाला जो पॉइंट है ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको लिख दे रहे हैं। Time का जो होगा हमारा डायरेक्टली क्या इन्वर्सली होता है, डायरेक्टली नहीं होता, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है एफिशिएंसी के।
और दोस्तों ये कब होगा? जब हमारा Work कांस्टेंट होगा। और मैक्सिमम हम सवालों में क्या करते हैं, काम को ही कांस्टेंट मान के चलते हैं। हम ये मान के चलेंगे कि जैसे दो व्यक्ति हैं ए और बी, तो ए जितने दिन में काम, वो जो काम करेगा वही बी भी काम कर रहा होगा, ठीक है ना। हमेशा हम सवालों में Work को कांस्टेंट मान के लगाएंगे और ये वाला ज़्यादा यूज होगा आपका। Time का जो होता है वही हमारा क्षमता का उल्टा होगा। Time का रेशियो अगर दो तीन का है तो क्षमता का बोलेंगे तीन दो का। आगे जब सवाल इसके मिलेंगे क्षमताओं के आधारित, क्षमताओं पे आधारित, तब आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। चलिए बिल्कुल जीरो से स्टार्ट कर रहे हैं। ये क्वेश्चन जो हमने पहला वाला बोला है, जो करा रहे हैं, ये बिल्कुल सिंपल है, इसमें कुछ है ही नहीं। अब चलिए सॉल्व करते हैं। इतना बेसिक था थोड़ा, बाकी इसमें कोई ज़्यादा ऐसा नहीं है कि बहुत कुछ इसमें ताम झाम आपको बताएं, बाकी आप समझदार हैं, समझते हैं। चलिए देखिए, एम एक काम को पाँच दिनों में कर सकता है, यानी एम ये है मान लो, ठीक है ना, अब पाँच दिनों में काम कर सकता है। आर जो है, आर जो है उसी काम को बीस दिनों में कर सकता है, ठीक है ना। अब देखिए उसी काम को बोला है, काम हमको पता नहीं है, एम को कौन सा काम कर रहे हैं, आर कौन सा काम कर रहे हैं ये नहीं पता है। तो सबसे पहले देखिए, काम तो अपने हिसाब से कुछ भी मान लो, कुछ भी मान लो, लेकिन हम एलसीएम मानेंगे। इन दोनों को जो एलसीएम होगा वो मानेंगे। ऐसा कोई इशू नहीं है कि आप एलसीएम ही क्यों मानते, कुछ भी मान सकते हैं, लेकिन कुछ और मानेंगे ना तो उसमें कैलकुलेशन हो जाएगी, फ्रैक्शन में जाएगा, भिन्न में जाएगा और हमारे लिए कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। तो सबसे साधारण चीज़ है इनका एलसीएम ले लो। पाँच बीस का एलसीएम लेंगे तो बीस आएगा, यही हमारा काम हो गया। इसी को हम क्या मान लेंगे, काम। बस सीधी सी बात है। जब दो पर्सन हो या तीन पर्सन हो, जितने दिन में काम बोले उन्हीं दिनों का हम एलसीएम लेके टोटल काम बना लेंगे, ठीक है ना। अभी देखो लिखा था फार्मूला, ये लिखा था काम बराबर क्या होता है, क्षमता गुणे दिन होता है, क्षमता गुणे दिन ये होता है। अब देखो ये हमको दिन पता, ये क्या है, ये दिन ही तो है, ये दिन है, ये दिन है, क्या है, दिन था ये, ये दिन है, ये भी दिन है। अगर हमें दिन दिया है, काम दिया है, क्षमता निकालना है तो क्या करोगे, काम में दिन से भाग दे दोगे तो आपका निकल आएगा, सीधी सी बात है। तो क्षमता निकाल लो, तो पांच का भाग बीस में देंगे चार। अब देखो क्षमता होता गया, क्षमता कुछ होता नहीं है, कुल मिला के जो एक दिन में जो हम काम करते हैं वही हमारी क्षमता होती है। अब ये मान लो कि ये जो एम है किसी काम को बीस दिन में कर सकते हैं, तो एक दिन में करेंगे चार काम, तो पांच दिन में कितना करेंगे, बीस काम, बस हो गया। कोई ज़्यादा इसमें इशू नहीं है। क्षमता का मतलब यही होता है उसका एक दिन में कितना काम मतलब किया जा रहा है, एक दिन का काम ही क्षमता हमारा होता है। इसकी क्षमता निकाल लो एक दिन की, तो आपकी बताएंगे एक आएगा, बीस का भाग बीस में देंगे एक। अब दोनों की क्षमताएं हमारी कितनी है जोड़ लो, क्योंकि प्रश्न में बोला गया है दोनों मिलकर उसी काम को, और जब दोनों मिलकर काम करेंगे दोनों की क्षमताएं क्या होंगी, सम्मिलित हो जाएंगी, ऐड हो जाएंगी। दोनों की क्षमताएं कितनी है, पाँच, बीस में से पाँच का भाग दे देंगे, बीस में जब पाँच का भाग दे देंगे तो आप सीधे बोल देंगे कितना आएगा, चार दिन। कितना आएगा, चार दिन, बस हो गया।
तो चार दिन देखिए कहाँ लिखा हुआ है, ऑप्शन नंबर पहला। तो दोस्तों उम्मीद है समझ गए होंगे। जब भी इस टाइप का सवाल हो आप ऐसे मत लगाइएगा कि पाँच दिन में कर सकते हैं तो एक दिन का काम एक बटा पाँच, ठीक है ना, बीस दिन में कर सकता है एक बटा बीस, एलसीएम फिर उल्टा करोगे, वो सब बेसिक है। अब थोड़ा कंपिटेटिव लेवल के पढ़ रहे हो, अभी भी वही करोगे क्या सिक्स सेवन एट वाला, है ना, तो वो सब छोड़िए, इस पैटर्न से लगाइए। अगर आपको लगा अच्छा तो लगाइए, नहीं अगर लग रहा है कोई और पढ़े तो उससे लगाइए, कोई ऐसा दिक्कत नहीं है, ठीक है, जो आपको सही लगे। चलिए ये सिंपल सवाल था, बिल्कुल सिंपल सवाल शुरू किया। अब जरूरी थोड़ा है कि दो ही व्यक्ति काम करें, हो सकता है तीन आ जाए, चार आ जाए, पांच आ जाए, कुछ भी आ सकता है। चलिए एक सवाल हम तीन व्यक्तियों वाला करवा देते हैं। लिखा हुआ है एबीसी किसी काम को क्रमशः सोलह, बीस तथा चौबीस दिनों में अलग-अलग कर सकते हैं। यदि तीनों मिलकर उस काम को करें तो काम कितने दिन में पूरा हो जाएगा, ठीक है ना। अब ऑप्शन देख घबराइएगा मत कि ये सही बटा में लिखा हुआ है, दिन भी हमारे सही बटा पॉइंट में सब आ जाते हैं, ठीक है। अब देखिए कैसे लगाएंगे। एबीसी तीन लोग हैं, सोलह बीस चौबीस, तो आप लिख लीजिए ए जो कर रहा है सोलह दिन में, बी कर रहा है बीस दिन में और सी कर रहा है हमारा चौबीस दिन में। कोई दिक्कत थोड़ा हुआ है, तीन हो या दो हो उससे कोई दिक्कत नहीं। अभी हमने क्या बताया, सबसे पहले जितना इनका दिन है ना, टाइम दिया हुआ है, पहले हम काम बनाएंगे। काम कैसे बनाते हैं, काम हमें पता नहीं है, तो इनका एलसीएम बताया था, इन, इनका एलसीएम ले लो और जितना आएगा वही हमारा काम होगा। अब एलसीएम कैसे निकालते हैं, एलसीएम हमने पढ़ाया है चैप्टर में, बहुत अच्छे से ट्रिक बताई थी। इन दोनों में हाईएस्ट कॉमन देखिए, आठ एक कम आठ दूनी सोलह, आठ त्रिका चौबीस, इसमें आठ दूनी सोलह और कितना आएगा यहाँ पर बीस है, दो गलत लिख रहे हैं, अभी आंसर गलत हो जाता है, सोलह और बीस है, यहाँ पर चौबीस है, चार चौको सोलह, चार पंचे बीस, आठ दूनी सोलह, आठ त्रिका चौबीस, ठीक है ना, पाँच त्रिका पंद्रह, पंद्रह छक्का नब्बे, अब पंद्रह एकम पंद्रह, पंद्रह नौ कितना होता है, चौबीस होता है। यानी इसका एलसीएम हमारा कितना आएगा, दो सौ चालीस आएगा। यही हमारा क्या है, काम है, यही हमारा काम है। अब हम ये निकालेंगे एक दिन का काम। एक दिन का काम का मतलब क्या हुआ है, एक दिन का मतलब उनकी क्षमता, सोलह का भाग देंगे, सोलह एक कम सोलह होगा, सोलह पचास अस्सी, एक दिन की क्षमता आ गई। इसका भाग देंगे बीस से कम बीस होता है और यहाँ पर कितना आएगा, बीस दूनी चालीस, बारह क्षमता आएगी इसकी, इसका भाग देंगे तो दस आएगी। अब देखिए तीनों की क्षमताएं हमको पता चल गई, पंद्रह बारह दस हैं। अब क्वेश्चन में क्या बोला गया था, तीनों तीनों मिलकर उसी काम को कितने दिनों में पूरा कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, आप सबको जोड़ लीजिए। दो सौ चालीस तो काम कराना ही है, अब कितने क्षमता है सबको जोड़ो, एक साथ करेंगे ना, एक साथ करेंगे तो जोड़ दिया करो। कभी कभी सवाल ऐसे भी मिलेंगे, ए जो है इतने दिन काम किया भग गया, फिर कहीं बी आया फिर उसने दो दिन पहले ही भग गया, मतलब छोड़ के चले जाते हैं और कुछ दिनों बाद चले जाते हैं, वो भी सवाल करवाएंगे, सब आपको धीरे धीरे कराएंगे, ठीक है ना, बिल्कुल जीरो से स्टार्ट करें। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जोड़ेंगे पंद्रह दस पच्चीस और दस पैंतीस और दो सैंतीस, यानी दो सौ चालीस बटा सैंतीस देखिए लिखा हुआ है कहीं, बिल्कुल लिखा हुआ है ऑप्शन नंबर बी। इसी को तोड़ेंगे, छः गुणे सैंतीस करेंगे, अठारह जोड़ेंगे, दो सौ चालीस ही आएगा। ज़्यादा दिक्कत है भाग दे के ऐसे निकाल लो, सही बटन जिसको नहीं आता ऐसे कर लो, कोई दिक्कत थोड़ा है। इसका भाग दोगे छः बार जाएगा, छः सत्ते कितना होता है बयालीस, छः त्रिका अठारह, चार बाईस, दस में दो गया आठ, तीन में दो गए। अब तो ये जानते ही है सही बटा में लिखा जाता है, छः सही अठारह बटे सैंतीस। ऑप्शन दे के घबराइए मत, बस आपका आंसर आ गया। यानी इस प्रश्न का सही आंसर होगा छः सही अठारह बटे सैंतीस दिन। उम्मीद है समझ गए होंगे। चलिए और सवाल कराते हैं। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। लिखा हुआ ई तथा एफ मिलकर एक कार्य को दस दिन में कर सकते हैं। अब देखिए अभी क्या था, सिंगल सिंगल कर रहे थे, एक पर्सन था दूसरा आया, अलग अलग कर रहे थे। अब क्या है, इस सवाल में दो पर्सन एक साथ सम्मिलित होकर काम कर रहे हैं, ई तथा एफ, ठीक है ना, दस दिन में कर सकते हैं। यदि ई अकेला उसी कार्य को तीस दिनों में कर सकता है तो बताइए एफ अकेला उसी कार्य को कितने दिन में समाप्त कर सकता है। अब इसमें दो पर्सन पहले ही ज्वाइंट होकर काम कर रहे हैं, उसके बाद जो अकेला वाला ई कर रहा है तो पूछा गया है एफ जो है उसी कार्य को कितने दिन में कर ले, कोई दिक्कत नहीं है, वो लगाएंगे उसी पैटर्न से। ई और एफ की बात कर रहे हैं, ई प्लस एफ ऐसे जोड़ लो, दोनों लोग एक साथ कर रहे हैं ना, दोनों को जोड़ लो। अब क्वेश्चन में बोला गया दस दिन में कर लेते, दस ऐसे लिख लो, कोई दिक्कत थोड़ा है। अब आगे लिखा हुआ यदि ई अकेला उसी कार्य को तीस दिनों में कर सकता है, ई जो है उसी कार्य को कितने दिन में कर रहा है, तीस दिनों में कर रहा है, ठीक है ना। तो बताइए एफ जो है अकेले उसी कार्य को कितने दिन में कर लेगा। अब देखिए काम कैसे बनाएंगे, इनका एलसीएम, इनका एलसीएम तो पता है तीस होगा। अगर हम क्षमता निकालें इन दोनों की, दस का भाग तीस में देंगे यानी इनकी क्षमता तीन आएगी। क्षमता निकालना आपको आना चाहिए। कार्य में अगर हम दिन यानी टाइम से भाग कर देंगे तो हमारा क्षमता निकल आता है, ठीक है। एक ही फार्मूला होता है, वर्क बराबर टाइम इंटू एफिशिएंसी, घुमा फिरा के तीन चार तीन चार चक्कर उसी के लगवाता रहेगा। इसको ऐसे निकालिए वैसे निकालिए, इसका ये सब और कुछ इसमें है नहीं खास। अब देखिए तीस का भाग तीस में देंगे तो एक आएगा। क्षमताएं हमने निकाल लिया एक दिन की, ठीक है ना, एक दिन के निकाल लिया, लेकिन ये तो क्षमता हमारी ई और एफ की आई है तीन, ई की आई है एक। इसका मतलब आप कोई मतलब छोटा भी बच्चा होगा ना वो भी समझ रहा होगा कि दोनों की तीन रुपए इनके पास है, इसके पास एक रुपया, तो एफ के पास कितने रहे होंगे, दो रुपए बस। अरे इन दोनों को मिलाने से तीन रुपया हुआ, एक तो इसके पास रहा ही होगा, इसका मतलब एफ के पास दो रुपए रहे होंगे, यानी एफ की क्षमता कितनी आ गई, दो। तभी तो दो और एक मिला के तीन हो रहा होगा। अब पूछा क्या गया था, एफ की क्षमता हमको एक दिन की पता चल गई, यही पूछ रहा था उसी कार्य को अकेले करें, अकेले कराना चाहते हो अकेले करा दो, अकेले करने की इच्छा है एफ की करा दो, कोई दिक्कत थोड़ा है। तीस काम भैया करना है, दो की क्षमता तुम कर रहे हो करो, कितने दिन लगा दोगे, पंद्रह दिन बस हो गया।
आपने देखा ना, मतलब आप सेकंडों में सवाल उड़ा देंगे Work and Time के। अभी तो अभी स्टार्टिंग है, अभी आपको लेवल बीच में अच्छे अच्छे मिलेंगे क्वेश्चंस, ठीक है ना। शुरुआत हमेशा सिंपल से करना चाहिए, ज़्यादा हाई लेवल से करेंगे ना तो आप लोग वैसे भी वीडियो नहीं देखेंगे। चलिए इसका आंसर आएगा पंद्रह दिन। देखो कहीं लिखा हुआ, बिल्कुल लिखा हुआ पहला नंबर। चलिए दोस्तों, तो ये तो रहा सिंगल पर्सन हो गया, डबल पर्सन आए, एक छोड़ के चला गया, ठीक है ना। अभी इसमें सवाल बहुत सारे बनेंगे, ठीक है ना, बहुत पैटर्न के सवाल बनते हैं, आपको बारी बारी समझा रहे हैं। चलिए एक सवाल हम देख लेते हैं, वो भाग के संबंध में। भाग क्या मतलब होता है, जिसे कोई काम है ना पूरा नहीं करेगा, काम का कुछ पार्ट करेगा, ठीक है ना, उस टाइप के देखते हैं। लिखा हुआ है किसी खेत के दो बटे पांच भाग को ए जो है छह दिन में जोत सकता है और उसी खेत के एक बटा तीन भाग को बी जो है दस दिन में जोत सकता है। ए और बी दोनों मिलकर खेत के चार बटे पांच भाग को निम्न समय में जोत सकेंगे, ठीक है। अब देखो कैसे लगाएंगे, मतलब आपने भिन्न पढ़ा होगा अगर अच्छे से, तो भिन्न में हमेशा पूरी कंप्लीट भिन्न को एक माना करते हैं। परसेंटेज की बात करते हैं तो सौ परसेंट माना करते हैं कंप्लीट, मतलब हंड्रेड परसेंट कंप्लीट मानते हैं। वही यहाँ पर है, जब भी बर्थडे वाला दिखे ना तो हमेशा एक काम पहले निकाला करो। अब देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है ए जो है, ए जो है लिखा हुआ है दो बटे पाँच भाग छः दिन में कर सकता है, छः दिन में क्या है जोत सकता है, खेत की जोताई हो रही, कोई दिक्कत नहीं है। अब आपको करना क्या है, जब एक का निकालोगे तो ऐसे लिखोगे छः बटा दो बटा पाँच, यानी ये पाँच जो होता है ऊपर पहुंच जाता है, तो आप कह देंगे सीधे कि ये तीस बटे दो यानी पंद्रह, तो आप ऐसे बोल देंगे ए जो है वो कितने दिन में काम कर रहा है, पंद्रह दिन में। तो आपको देखिए ये सब एक एक करके निकालोगे क्या परीक्षा में, ऐसे करोगे तो साल भी नहीं होगा। अब आपको देखो सीधे करना है, इससे इससे काट लिया करो, सीधे सीधे जितना है गुणा कर दिया करो नीचे वाले नंबर से, आएगा तो वही ना चीज़। देखो दो एक कम दो, दो तीन का छः, और तीन गुणे पाँच करोगे तो पंद्रह आ गया। तो सीधे आप लिखिए ए जो है पंद्रह दिन में काम, मतलब पंद्रह दिन में खेत को जोत सकता है। मतलब ये सीधे ना कह के उसको भाग में लिख रहे थे, लिखिए कोई दिक्कत नहीं है, भाग वाला लिखो कुछ भी लिखो, ऐसे निकालते हैं। और लिखा और उसी खेत के एक बटा तीन भाग को बी, अब देखिए बी की अगर हम बात करते हैं तो कह रहा है एक बटा तीन भाग, एक बटा तीन भाग को कितने दिन में जोत सकता है, दस दिन में, यानी ये दस दिन में। अब ये इसका इसका तो कुछ कटेंगे, इसके मल्टीप्लाई कर दो, यानी सीधे हम बोल देंगे बी जो है तीस दिन में करता है, मतलब तीस दिन में जोत सकता है, ये भी हमारा पंद्रह दिन में। तो कुल मिला के सवाल जो अभी इसके पहले दो तीन सवाल करवाए हैं उसी टाइप का तो बन गया। अब हम ये बोलेंगे ए जो है किसी खेत को पंद्रह दिन में जोत सकता है, बी जो है उसी खेत को तीस दिन में जोत सकता है। अब तो बिल्कुल लगा लेंगे। तो इसलिए जब भी कभी भाग वाले दिया करें तो उसको एक की निकालते हैं, एक, एक, एक बराबर कितना होगा, तो एक बराबर निकालोगे तो इसके बटे में लिखोगे तो नीचे वाला नंबर ऊपर पहुंच जाता, हमने पढ़ा ही होगा मैथ में, बस हो गया सिंपल। अब इसमें करना क्या है, आप सीधे लगा ही सकते हो। ए जो है पंद्रह दिन में काम कर रहा है, बी जो है तीस दिन में कर रहा है, दोनों मिला के काम निकाल लो तीस।
इसकी क्षमता दो की, इसकी क्षमता एक की। क्वेश्चन में क्या बोला है, दोनों मिलकर, ये तो बोला है ना, हाँ, ए और बी दोनों मिलकर उस खेत के चार बटे पांच भाग को, यानी पूरा खेत को नहीं, चार बटा पांच। अब तीस का चार बटा पांच क्या होता है, तीस का चार बटा पांच निकाल लीजिए, तो पांच छह का तीस, छह चौको चौबीस। यानी वो कह रहे हैं, सीधे सीधे नहीं कह रहे हैं। वैसे तो हम जो काम जो माना था तीस माना था, हम तीस को मतलब जुता रहे थे, तीस मतलब वर्क था, लेकिन तीस ना कहे कि वो चौबीस कहना चाहते हैं, और उन्होंने दूसरे तरीके से बोला है काम का चार बटा पाँच, तो काम का चाहिए चार बटा पाँच निकालोगे चौबीस है तो आएगा, यानी हमें चौबीस काम कराना है। और किनसे कराएंगे, ये जो दो भाई हैं ए और बी ना, यही जोत रहे थे, इन्हीं से कराओ। इनकी क्षमता कितनी है, एक की दो है, एक की तीन है, यानी जोड़ दो, ती, दो और तीन, मतलब तीन की क्षमता से कराएंगे तो आठ हो गया। आठ दिन में जोत लेंगे भैया, आठ दिन में जोत लेंगे, बस दिक्कत क्या है, जितना भैया कहोगे भाग उतना हम करा देंगे। मतलब क्वेश्चन के अकॉर्डिंग चलना है, वो कुछ भी पूछ सकता है। तो दोस्तों याद रखिएगा, कभी भी प्रश्न इस तरीके से भी आते हैं, बटे में भी आते हैं। कभी कभी पूछता है काम का कितना भाग शेष बचा है, ये कितना भाग हो चुका है, ये भी आते हैं। मतलब सवाल वही है। फिर कहेगा ए जो है चार दिन तक काम किया, भग गया, ठीक है ना, बताइए फिर बी अकेले उस काम कितने दिन में करेगा, ये काम समाप्त होने से पहले कोई चला जाता है। तो सारे सवालों को आप आराम समझिए, इसीलिए हम बिल्कुल टाइप से करवा रहे हैं ताकि आपके दिमाग में अच्छे से वो चीज़ चढ़ जाए। अगर आपको एकदम से उल्टा सीधा कराते हैं ना तो आप भी कंफ्यूज होते हैं। तो आप ये भी समझ गए भाग वाले सवाल, इसी पैटर्न पे और भी सवाल बनेंगे, आपको एक बता दिया है, इसी टाइप से आप लगाइएगा, ठीक है ना। कभी-कभी दिन डायरेक्ट न देके भाग में देगा, इतना भाग इतने दिन में, तो आप इनको ऐसे कन्वर्ट कर लीजिएगा, आपका आंसर आ जाएगा। चलिए अगला सवाल देखते हैं। लिखा हुआ है डी एक कार्य को 18 दिन में कर सकता है और ई उसी कार्य को आधे समय में कर सकता है। यदि दोनों एक साथ कार्य करें तो कार्य समाप्त करने में कितना समय लेंगे। आप देखो डी का तो इन्होंने बोल दिया, साफ साफ क्लियर बोल दिया कि 18 दिन में कर सकते हैं, लेकिन भाई ई का जो है ना इन्होंने मतलब इनडायरेक्ट कह रहे हैं, डायरेक्ट नहीं कह रहे। वो ये कह रहे हैं कि ई उसी कार्य को आधे समय में करता है, इसका मतलब डी जो जितना टाइम ले रहा है उसी का आधा ई ले रहा होगा। तो डी तो बोला ही अठारह दिन में लेता है, इसका मतलब ई जो है इसका आधा कितना होता है, नौ दिन। देखो इस सवाल में भी इन्होंने लैंग्वेज के तरीके बोला है, कोई दिक्कत नहीं है। अब इनका हम काम निकालेंगे तो आप काम बोलेंगे अठारह यूनिट आएगा, टोटल वर्क कितना आएगा अठारह यूनिट। इनकी क्षमता निकालेंगे तो इसकी एक क्षमता आएगी, इसकी दो की क्षमता आएगी। तो क्वेश्चन में क्या बोला गया था, बोला गया है तो एक साथ अगर कार्य करते हैं तो समाप्त होने में कितना समय लेंगे, दो और एक तीन की क्षमता से अठारह यूनिट काम करा दीजिए, तो तीन का जैसे भाग दोगे तो आप बोल देंगे छह दिन, बस हो गए। तो प्रश्न में आंसर कितना होगा, कितना समय लेंगे, छह दिन, ऑप्शन नंबर चौथा हो जाएगा। कुछ भी नहीं था, बस एक तरीके से घुमा के लिख रहे थे। अगला प्रश्न देखिए, लिखा हुआ है मेदिनी अकेले पूरी दीवार को सोलह दिनों में पेंट कर सकती है, जबकि यूकी को इससे तीन गुना अधिक समय लगता है। यदि वे मिलकर काम करते हैं तो कितने दिनों में आधी दीवार पेंट कर लेंगे? अब देखिए यहाँ पर भी उन्होंने एक दूसरे लैंग्वेज में बोला है, मेदिनी जो है दीवार को 16 दिन में करती है, जबकि यूके का टाइम डायरेक्ट न देके इनडायरेक्ट कहना चाहते हैं कि तीन गुना अधिक समय लेता है। इसका मतलब मेदिनी का तीन गुना यानी 48 दिन, ठीक है ना। तो आप समझिएगा कि मेदिनी जो है सोलह दिन में करती है तो यूके कितना दिन में करेगी? 48 दिन। 48 मतलब मेदिनी का तीन गुना, क्वेश्चन में बोला गया है। तो मेदिनी लिख लीजिए यहाँ पे कितना दिन में कर रही है, 16 दिन में। अगर हम यूके की बात करते हैं तो इसी का तीन गुना कितना होगा, 48। काम यानी यूनिट निकाल लेंगे कितने यूनिट काम कराना है, इनका एलसीएम आएगा 48 और यहाँ पर इसकी यूनिट यानी क्षमता आएगी। क्षमता कैसे निकालते हैं, काम में से दिन से भाग कर देंगे, क्षमता निकाल आएगा इसका। यानी हमें ये पता चल गया मेदिनी और यूके की जो है एक दिन की हमारी क्षमता पता चल गई है, ठीक है ना, तीन और एक यानी टोटल चार क्षमता हो गई। देखिए प्रश्न में एक बात और उन्होंने बोला है कितने दिनों में आधी दीवार, आधी दीवार पेंट करनी है, यानी हमें 48 यूनिट कराना था, अब ये 48 नहीं करा के आधा कराना चाहते हैं। 48 का आधा होता है 24 और दोनों लोगों की क्षमता हमको पता है, तीन और एक चार की क्षमता से भाग कर देंगे यानी छः। तो प्रश्न में क्या पूछा गया था, कितने दिनों में आधी दीवार पेंट कर लेंगे, तो हम बता देंगे छः दिन। अब आप देख रहे हैं सवालों पे किस तरीके से लैंग्वेज के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं, कभी आधी करवा रहे हैं, कभी चार बटा पाँच खेत को जुता रहे थे, इस टाइप के आपको सवाल मिलेंगे। अगर ये सीधे सीधे पूछते तो तीन एक चार यानी अड़तालीस में बारह का भाग दे देते तो हम बोल देते बारह दिन में, ठीक है ना, इस तरीके से पूछ सकते हैं, ठीक है ना। तो इस चीज़ को भी याद रखिए। तो इसका आंसर कितना आएगा, छः दिन। सवाल ध्यान से पढ़िएगा एग्जाम में। अब यहाँ पर देखिए बारह भी ऑप्शन दिया है, मान लो अगर गलती से अगर आधी दीवार पेंट नहीं पढ़ा है ना तो बहुत सारे लोग तो बारह में ही टिक कराएंगे। चलिए अगले देखते हैं। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। लिखा हुआ है पी एक काम को दस दिनों में कर सकता है कि उसी काम को पंद्रह दिनों में कर सकता है। यदि वे सात मिलकर पांच दिनों तक काम करते हैं तो काम का कितना भाग पूरा करेंगे। अब देखिए ये सवाल थोड़ा सा हल्का वैसा है कि साथ मिलकर पहले पांच दिन काम कराना है और फिर पूछा गया काम का कितना भाग पूरा करेंगे। कोई दिक्कत नहीं। देखिए पी एक काम को दस दिन में कर सकता है, वही रूल है जो बता रहे हैं, एक ही रूल बता रहे हैं, कोई दस पंद्रह रूल नहीं बता रहे हैं। और क्यू उसी काम को पंद्रह दिन में कर सकता है, यहाँ पर लिख लो क्यू जो है पंद्रह दिन में कर ले रहा है। इन दोनों का अगर वर्क निकालोगे कितने यूनिट का आएगा, पंद्रह और दस का एलसीएम निकालेंगे तो तीस आएगा। ये हमारा आ गया काम। अगर एक दिन का निकालेंगे तो इनके काम आएगा क्षमता, यानी एक दिन का जो काम ही होता है वही हमारा दूसरे शब्दों में क्षमता बोला जाता है, ठीक है ना। यहाँ पर निकालोगे दो, ठीक है ना, एक दिन काम हमको पता चल गया।
अब यहाँ पर देखिए सवाल में बोला है वे साथ मिलकर पाँच दिनों तक काम करते हैं। इसका क्या मतलब हुआ? साथ मिलकर, साथ मिलकर यानी ये तीन इसकी है, इसकी दो है, दोनों अगर मिलकर काम एक दिन में कर रहे थे, इनकी क्षमता तो पाँच ही आ रही थी। लेकिन सवाल में बोला गया है पाँच दिनों तक काम करते हैं, कोई दिक्कत थोड़ा, इसी में पाँच का मल्टीप्लाई कर लो, यानी पचपन पच्चीस, यानी पच्चीस यूनिट वो दोनों लोग पाँच दिनों तक साथ मिलकर काम कर चुके होंगे। और हमारे पास कितना काम था? हमारे पास काम था तीस यूनिट का। दोनों मिलकर एक दिन में पाँच यूनिट काम कर रहे थे, तो पाँच दिन में कितना कर लेंगे? पच्चीस यूनिट। टोटल हमारे पास तीस यूनिट था, यानी पच्चीस यूनिट तो कर ही चुके हैं। तो बोला गया है काम का कितना भाग पूरा करेंगे। अरे भाई पच्चीस काम किए हो, कहाँ से किए हो? टोटल तो हमारे पास तीस काम था, इसी से तो किए हो। तो पच्चीस बटा तीस कितना भाग पूरा किया है ये पूछ रहे हैं। तो पचों पच्चीस और पाँच छह का तीस, सीधे बोल देंगे पाँच बटा छह, बस हो गया। तो ये पूछ रहे थे कि कितना भाग काम किया गया है, तो कितना भाग काम किया गया है तीस में पच्चीस, अगर आप ऐसे बोलिए आपके तीस नंबर का कोई एग्जाम था, आपके पच्चीस नंबर आए तो क्या बोलते हैं? पच्चीस बटा तीस ही तो बोलेंगे। तो पच्चीस बटा तीस यानी पाँच बटा छः, इसको सिंप्लीफाई कर लिया, बस सीधी सी बात है। अब कभी-कभी इसमें ये पूछ लेता कि कितना भाग अभी काम का शेष बचा हुआ है, तो हम क्या बताते, पाँच यूनिट बचा हुआ है। टोटल काम कितना था, तीस था, तो पाँच बटा तीस यानी एक बटा छः। अगर इस सवाल में थोड़ा सा अगर घुमाता कि कितना भाग शेष बचा हुआ है तो बोले थे एक बटा छः। वैसे भी आप समझदार हैं, छः में से पाँच काम जब करा ही लिए हो तो एक ही बटा छः ही तो काम बचा होगा, ठीक है ना, कुछ दम नहीं था। बाकी सिंपल सवाल है, अभी इसके बाद मिलेंगे आपको अच्छे सवाल, तब लगाइएगा, मजा आएगा। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, लिखा हुआ है एक काम को दस दिनों में और बी उसी काम को बीस दिनों में कर सकता है। यदि वे दोनों दो दिनों के लिए एक साथ मिलकर काम करते हैं तो काम का कितना भाग समाप्त होगा। जब अभी बताया बिल्कुल वही है सेम, कोई दिक्कत नहीं है। एक काम को दस दिनों में कर रहा है, ए दस दिनों में कर रहा है, बी कितने दिनों में कर रहा है, बी कह रहा है बीस दिनों में कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। पहले वर्क निकाल लो, बीस यूनिट आएगा, इनकी क्षमता आएगी दो यूनिट की, इनकी क्षमता आएगी एक यूनिट की। दो और एक कितना होता है, तीन, तीन क्षमता है इनकी एक दिन की। लेकिन ये भाई दो दिनों तक एक साथ काम करें तो दो दिनों तक करा लो, यानी छह यूनिट, छह यूनिट काम कर लिए हैं, ठीक है ना। तो प्रश्न में पूछा क्या गया है, तो कितना भाग समाप्त होगा। अच्छा कितना भाग, अब ये बताओ, जब छह यूनिट किए और टोटल बीस यानी छह बटा बीस, ठीक है, बस हो गया जितना किए और टोटल हमारे पास कितना था बीस यूनिट, दो तीर का छह और दस, यानी इसका आंसर हमारा आएगा तीन बटा दस, ठीक है ना। कितना भाग अगर कहते शेष बचा है तो बोल देते सात बटा दस। तो इस प्रश्न का आंसर होगा ऑप्शन नंबर पहला तीन बटा दस।
चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। लिखा हुआ है, स्मिता एक काम को 12 दिनों में समाप्त कर सकती है और स्वयं उसी काम को 9 दिनों में समाप्त कर सकता है। चार दिनों तक एक साथ काम करने के बाद दोनों काम छोड़ के भाग जाते हैं। तो पूछा गया काम का हिस्सा कितना बाकी है। अभी देखो, अभी हम बचने वाले की चर्चा क्या कर रहे हैं, तो सवाल ही प्रकट हो गया। चलो कोई दिक्कत नहीं है। स्मिता बारह दिन में कर रही है, चलो कोई दिक्कत नहीं है, बारह दिन में काम करवा लो। और इसके बाद एक और है स्वयं है, वो काम कर रहा है नौ दिन में, स्वयं। अब इसको ऐसा करो, एस एम लिख लो, यहाँ लिख लो स्वयं, थोड़ा सा समझदार है स्मिता स्वयं, इस तरीके लिख लो, ठीक है। तो स्वयं जो है उसी काम को नौ दिनों में कर रहे हैं। टोटल अगर वर्क निकालोगे तो नौ बारह का एलसीएम बताएंगे तो कितना आएगा, छत्तीस, ठीक है ना, छत्तीस यूनिट, यानी इसका एक दिन का आएगा तीन, इसका आएगा चार, ठीक है ना। दोनों का हमें पता चल गया एक दिन की, यानी एक, एक दिन में कितना यूनिट काम करेंगे। एक दिन में स्मिता करेंगे तीन यूनिट और स्वयं करेंगे चार यूनिट, और दोनों मिलकर एक साथ तक काम किए हैं। कब तक किए हैं, चार दिन तक किए हैं। एक दिन का इनका देखो, दोनों को पहले जोड़ो, एक दिन का आया सात यूनिट और चार दिन तक कराए हो यानी अट्ठाईस यूनिट। अब ये बताओ अट्ठाईस यूनिट इन्होंने काम कर डाला, हमारे पास छत्तीस यूनिट काम करना था, अट्ठाईस कर डाला, यानी कितने अभी बचे हुए हैं, तो अट्ठाईस में देखेंगे तो अट्ठाईस से इसमें छत्तीस में अट्ठाईस घटा देंगे तो आपका आठ आएगा। और टोटल हमारे पास काम कितना था, छत्तीस का। टोटल हमेशा नीचे रखेंगे बेस में, जितना इसमें बचा हुआ है उसको ऊपर लिखेंगे। जब भी शेष बचा हुआ काम पूछेगा, ये पूछता है कितना भाग काम हुआ है, तो सीधे लिखते हैं अट्ठाईस बटा छत्तीस। अब इसको आप सॉल्व कर लीजिए, चार दूनी आठ, चार निया छत्तीस, इसका आंसर आएगा दो बटा नौ भाग, ठीक है ना। तो प्रश्न में देखिए ऑप्शन नंबर कौन होगा, तीसरा सही होगा, दो बटा नौ भाग, ठीक है ना। चलिए एक बचा वाला सवाल और कर लेते हैं। लिखा हुआ एक काम पंद्रह दिन में, बी जो है नौ दिन में करता है, वे दोनों मिलकर पांच दिनों तक एक साथ काम करते हैं, तो पूछा गया काम का कितना हिस्सा जो है बचा है। देखो ए जो है पंद्रह दिन में कर रहा है, ए जो है पंद्रह दिन में कर रहा है, बी जो है बी कितना नौ दिन में कर रहा है, ठीक है ना। और वे दोनों मिलकर पांच दिनों तक काम किए हैं, कोई दिक्कत नहीं है। पहले वर्क निकाल लो, इनका वर्क कितना आएगा, एलसीएम कितना ले लें, पैंतालीस आएगा, ठीक है ना। पैंतालीस यूनिट की निकालेंगे तो इसकी तीन यूनिट की आएगी क्षमता एक दिन की, और इसकी आएगी पाँच यूनिट की। पाँच तीन कितना होता है, आठ, आठ यूनिट पाँच दिन काम कराएंगे तो आठ पंचे होता है चालीस, यानी ये बताइए चालीस यूनिट इनका काम हो चुका है, ठीक है ना। पूछा गया कितना बचा हुआ है, पैंतालीस में चालीस कर दिए, कितना बचा है, पाँच। टोटल हमारे पास कितना था, पैंतालीस, भाग देंगे एक बटा नौ, कितना भाग शेष बचा हुआ है, एक बटा नौ भाग, यानी ऑप्शन नंबर चौथा। तो चलिए दोस्तों आज यहीं तक रखते हैं, इसके बाद और भी सवाल हैं, ए और बी मिलकर, बी और सी मिलकर, इस तरीके के जो सवाल बनते हैं और भी अच्छे सवाल मिलेंगे। आज पहली क्लास थी इसीलिए आज हमने बिल्कुल सिंपल यानी जीरो से स्टार्ट किया है। अब आपको जो सेकंड क्लास होगी उसमें आपको क्वेश्चन जो है अच्छे लेवल के मिलेंगे। तो वीडियो दोस्तों अगर अच्छा लगा हो तो सभी लोग लाइक शेयर भी कर दीजिए, और जो लोग नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके अपना सपोर्ट जरूर दें। वीडियो देखने के लिए दोस्तों धन्यवाद।